नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने कक्षा 12 एवं 10 दोनों कक्षाओं के सभी विषयों के मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिए। यह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अब आप सोच रहे होंगे महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि मॉडल प्रश्न पत्र पर आधार बनाकर ही आपको पेपर दिए जाएंगे। जो भी आपके ओरिजिनल पेपर होंगे वो मॉडल पेपर के आधार पर होंगे। तो समय दो घंटा पैंतालीस मिनट होगा और पूर्णांक होगा अस्सी, यानी अस्सी नंबरों का आपका पेपर होगा। आज हम बात करते हैं हिंदी अनिवार्य कक्षा बारह के हिंदी अनिवार्य का पेपर, जो कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस सभी के लिए एक है। इसको पढ़ना शुरू करते हैं। किस प्रकार से बोर्ड ने ये मॉडल पेपर, बड़ा ही शानदार मॉडल पेपर बनाया, आप अंत तक जरूर देखना। और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हुए हैं। ये बोर्ड के विषय विशेषज्ञों के द्वारा ये पेपर बनाया गया है। परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश। अब आप ये सोच रहे होंगे कि बोर्ड का हमारे पास कैसे, भाई सभी के पास हो सकता है। आप बोर्ड की जो ऑफिशियल साइट है Rbse की साइट पर जाओगे, वहाँ से आप मॉडल क्वेश्चन पेपर के अंदर ओके करोगे तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सके। सभी प्रश्न करने अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दी गई उत्तर पुस्तिका में लिखे। जिन प्रश्नों में आंतरिक खंड है उन सभी के उत्तर एक साथ ही लिखे। आंतरिक खंड मतलब एक प्रश्न के पांच भाग है, समझ गए होंगे आप। प्रश्न नंबर पाँच क्या है, प्रश्न पत्र के हिंदी व अंग्रेजी रूपांतरण में किसी प्रकार की त्रुटि अंतर विरोधाभास होने पर हिंदी भाषा के प्रश्न को ही सही मानना है। महत्व किसको देना है, हिंदी भाषा के प्रश्न को। अब आगे बढ़ते हैं पेपर की ओर। खंड ए। अब खंड ए है वो क्या है, बहुविकल्पी प्रश्नों वाला है। और इसमें दे रखा है कि निम्नलिखित अपठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो आप ये पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको बिल्कुल हिंदी अनुवाद ये प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। छह प्रश्न है इसमें। अब अपने थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। एक गद्यांश का तो, तो उत्तर दे ही देंगे अपने कि हिंदी में राम काव्य की विस्तृत परंपरा मिलती है। हिंदी में सर्वप्रथम सन तेरह सौ बयालीस में लिखित कवि भूपति कृत रामचरित रामायण का संकेत मिलता है, परंतु उसकी अभी तक कोई प्रतिलिपि उपलब्ध नहीं है। हिंदी में तुलसी ही रामायण के प्रमुख कवि है। तुलसी के समकालीन कवियों में से मुनीलाल कृत राम प्रकाश काव्य मिलता है और रीति शास्त्र के आधार पर लिखा गया है। महाकवि केशव ने रामचंद्रिका नामक महाकाव्य की रचना की, जिसमें काव्य कौशल का तो प्राधान्य है, परंतु चरित्र चित्रण एवं प्रभावात्मकता की उपेक्षा की गई। सेनापति ने भी अपने कवित्व रत्नाकर में चौथी एवं पांचवी तरंगों के अंतर्गत रामायण एवं राम रसायन का वर्णन किया है। तुलसी के समकालीन कवियों के उपरांत ही हिंदी में राम काव्य के दर्शन होते हैं। इनमें से हृदय राम कृत हनुमान नाटक मिलता है। तदुपरांत प्राणचंद चौहान कृत रामायण महानाटक मिलता है, जो संवाद रूप में लिखा गया है।
उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है तुलसी काव्य, राम काव्य, केशव काव्य, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर मुख्य बात राम काव्य की दी गई है। किसकी दी गई है? राम काव्य की। तो आपका उत्तर हो गया ब। प्रश्न नंबर दो, एक का दो क्या है? निम्न में से किस काव्य की अभी तक कोई प्रतिलिपि प्राप्त नहीं हुई है? किस काव्य की कोई प्रतिलिपि प्राप्त नहीं हुई है? तो आप देखिए यहाँ पर दिया हुआ ना कि तेरह सौ बयालीस में लिखित भूपति कृत रामचरित रामायण का संकेत मिला है, परंतु इसकी अभी कोई प्रतिलिपि उपलब्ध नहीं है। तो रामचरित रामायण उत्तर देखो कहाँ है, रामचरित रामायण। तो ये देखो ए पर हो गया ना, ए नंबर, ठीक है। पहले में राम काव्य था और ये रामचरित रामायण हो गया। अब देखो पहले का तीसरा क्या है, पहले के तीसरे में ये कहा गया है निम्न में से कौन सा काव्य रीतिकाल के आधार पर लिखा गया है। रीतिकाल के आधार पर लिखा गया है रामचरित रामायण, रामप्रकाश, हनुमान नाटक और रामचंद्रिका। कौन सा काव्य है वो रीतिकाल के आधार पर लिखा गया है? तो अपने देखते हैं। देखो यहाँ पर रहा आपका तीसरी लाइन में कि तुलसी के समकालीन कवियों में मुनीलाल कृत राम प्रकाश, राम प्रकाश काव्य मिलता है जो रीति शास्त्र के आधार पर लिखा गया। तो राम प्रकाश उत्तर हो गया आपका। कौन सा उत्तर हो गया? तीसरे का राम प्रकाश, ये रहा भय में। चौथा रामचंद्रिका काव्य के कवि है, रामचंद्रिका काव्य के कवि है। तो ये रहा महाकवि केशव ने रामचंद्रिका नामक महाकाव्य की रचना की। तो रामचंद्रिका का कौन हो गया? महाकवि केशव हो गया। तो देखो चौथा प्रश्न में केशव कहाँ है, ये रहा आपका सही उत्तर हो गया, ठीक है। अब देखो पांचवा है, निम्न में से कौन सा काव्य संवाद रूप में लिखा गया है? कौन सा काव्य है वो संवाद रूप में लिखा गया है? कौन सा काव्य है वो संवाद रूप में लिखा गया है? तो आप देखो यहाँ पर कोई मिलता है क्या? ये देखो तदुपरांत प्राणचंद चौहान कृत रामायण महानाटक है जो संवाद रूप में लिखा गया है, रामायण महानाटक। तो पांचवें में आपका क्या हो गया? ए हो गया। उसी प्रकार जैसे छठा है, निम्न में से राम भक्ति के कवि है, निम्न में से राम भक्ति के कवि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर तुलसीदास भी है, केशव भी है, हृदयराम है, लेकिन सूरदास नहीं है। तो आपका उत्तर नंबर क्या हो गया? द हो गया। कवि नहीं पूछा है तो द आपका उत्तर हो गया, सूरदास नहीं। ऐसे ही आपका देखो दूसरा गद्यांश है, पद्यांश है ये। अपठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो आप इसको सावधानी पूर्वक पढ़ो। देखो ये एक आधार है, बोर्ड का पेपर जो मॉडल पेपर आया है वो एक आधार है। राम की माता उन्हें क्या कहते थे? राम की शक्ति पूजा में कमल पुष्प कौन चुरा लेता है? राम ने किसको पराजित करने के लिए शक्ति की उपासना की? दो नील कमल है से सभी राम किन नीलकमलों की बात कर रहे हैं? प्यारे विद्यार्थियों, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group, Facebook page, Instagram, Twitter, टेलीग्राम channel का लिंक दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं। ये देखो, नीलकमल शब्द में अलंकार है। बारहवां नयन पक्ष शब्द के पर्यायवाची शब्द है। तो इतने प्रश्न, बारह प्रश्न बोर्ड ने कहे हैं कि बारह प्रश्न है वो आपको ऑप्शन वाले डालने हैं। उसके बाद हम रिक्त स्थानों की बात करते हैं। कुछ रिक्त स्थान है, निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है आपको। देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह रिक्त स्थान दे रखे हैं। पहला, जिस भाषा को बालक अपनी माँ तथा परिवार द्वारा सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। मेरा घर गंगा पर है वाक्य में अभिधा शब्द शक्ति है। चौथा, शब्द की जिस शक्ति में किसी शब्द के सबसे साधारण लोक प्रचलित अर्थ का बोध हो वाच्यार्थ। पांचवा, मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ उक्त काव्य पंक्ति में अलंकार है। छठा, भगवान भक्तों की भयंकर भूरी विसारी उक्त काव्य में भय वर्ण की बार बार आवर्ती के कारण अलंकार अनुप्रास अलंकार है। तो ये आपके रिक्त स्थान वाले हैं। अब एक पंक्ति में आपको उत्तर देना है। निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति में दीजिए। ठीक है, निम्नलिखित परिभाषिक शब्दों के अर्थ लिखिए। एप्लीकेंट, आवेदक, एक्यूज माफ करना होता है। संक्षेप शब्द के लिए परिभाषिक शब्द क्या होता है? एब्रीवेशन। मेंढक मंडली का दूसरा नाम क्या था? फीचर लेखन क्या है? किशन की कौन सी छवि यशोधर बाबू के मन में बसी हुई थी? कौन सी बात यशोधर बाबू कभी कभी तंजिया करते थे? पाठशाला में लेखक का विश्वास क्यों बढ़ने लगा? जूंझ कहानी के आधार पर बताइए। जूंझ पाठ आनंद यादव के किस प्रकार के उपन्यास का अंश है? लेखक को कब लगा कि उसके नए पंख निकल आए हैं? जूझ कहानी के आधार पर बताइए। प्रश्न नंबर दस, कुंवर नारायण की किन्हीं दो रचनाओं का नाम लिखिए। प्रश्न नंबर ग्यारह, हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब और कहाँ हुआ? इस प्रकार करके आपके ये ग्यारह प्रश्न इसके अंदर दे रखे। अब देखो, निबंधात्मक प्रश्न, निम्नलिखित लघुत्तरात्मक, निबंधात्मक या लघुत्तरात्मक है जो चालीस शब्दों के अंदर आपको उत्तर देने हैं। प्रिंट माध्यम की किन्हीं दो कमियों को समझाइए। पांचवा, हिंदी में नेट पत्रकारिता पर टिप्पणी लिखिए। छठा, लेखों की ओर बढ़ता रुझान विषय पर एक संक्षिप्त आलेख तैयार कीजिए। सातवां, कैमरे में बंद अपाहिज कविता की मूल संवेदना लिखिए। आठवां, कविता एक खेल है बच्चों के बहाने पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। नौवां, भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चलता क्यों? दसवां, भक्तिन का दुर्भाग्य भी उससे कम हट्टी नहीं था, कैसे स्पष्ट कीजिए। ग्यारहवां, यशोधर बाबू को घर जल्दी लौटना पसंद नहीं था क्यों, कारण स्पष्ट कीजिए। बारहवां, यदि आप दत्ताजी राय के स्थान पर होते तो लेखक की मदद कैसे करते? ये चालीस चालीस शब्दों के प्रश्न। अब आप खंड सह की ओर बढ़ते हैं।
जहाँ आपको 250 शब्दों में उत्तर देना। देखो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपको यहाँ पर केवल मॉडल पेपर बता रहा हूँ। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की साइट पर जो मॉडल पेपर उपलब्ध हुए हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने जो मॉडल पेपर जारी किए हैं, हम उन्हीं पर चर्चा कर रहे हैं। हाँ, आगे इन मॉडल पेपर का हल भी बताया जाएगा आपको, लेकिन एक बार मॉडल पेपर की चर्चा कर लेते हैं। देखो तेरहवां, ये 250 शब्द के हैं। भूलना दंड सही फिर भी पुरस्कार मानकर ही ग्रहण करना चाहिए, संघर्ष स्वीकारा है कविता के आधार पर कथन की समीक्षा कीजिए। अथवा में फिराक गोरखपुरी की रुबाइयों की भाषा में प्रसंग सूरदास के वात्सल्य वर्ण की सादगी की याद दिलाता है, उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। चौदह नंबर देखो, लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। इस कथन के द्वारा लेखक क्या स्पष्ट करना चाहता है, तर्क सहित उत्तर दीजिए। या फिर अथवा में शिरीष की तुलना गांधी से करते हुए स्पष्ट कीजिए कि शिरीष को अवधूत क्यों माना गया। उसके बाद देखो प्रश्न नंबर पंद्रह, सिल्वर वेडिंग पीढ़ी के वैचारिक अंतराल की कहानी का उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। अथवा एक गुरु किस प्रकार एक विद्यार्थी के जीवन को एक नई दिशा दे सकता है, जूझ पाठ के आधार पर उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। प्रश्न नंबर सोलह, शमशेर बहादुर सिंह का कवि परिचय लिखिए अथवा महादेवी वर्मा का लेखक परिचय लिखिए। इन दोनों में से कोई एक का परिचय लिखना आपको। खंड दह के अंदर क्या निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है, तो आपको पता ही है, जैसे ये पद्यांश पढ़ लीजिए आप, ये कौन सी कविता से लिया गया है और इसके कवि का क्या नाम है, तो सप्रसंग हो जाएगा और फिर आप व्याख्या लिख देना। अथवा में और दे रखा है, ऊपर वाले के अथवा में ये नीचे वाला दे रखा है, तो इसकी, इसके कवि का नाम और कवि परिचय आप दे सकते हैं। प्रश्न नंबर अठारह देखो, निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। तो ये आपका गद्यांश किस पुस्तक के कौन से पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है, ये बात आपको डालनी है। उसके बाद ये नहीं तो अथवा में ये वाला है, ये कर सकते हैं। ये आपका एक पेपर का पैटर्न है जो बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, बोर्ड की साइट पर मिल जाएगा और इस पेपर की पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। प्रश्न नंबर उन्नीस, अपने विद्यालय के लिए आवश्यक परीक्षा सामग्री हेतु निविदा तैयार कीजिए अथवा सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की ओर से रीट भर्ती परीक्षा की तिथि में परिवर्तन की विज्ञप्ति तैयार कीजिए। तो इन दोनों में से कोई एक करना है आपको। बीस नंबर देखो, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर सारगत में निबंध लिखना है। वैश्विक महामारी के दौर में ऑनलाइन शिक्षण, राजस्थान की सतरंगी संस्कृति, महिला सशक्तिकरण, पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतें। ये प्रश्न हो गया आपका। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपका ये मॉडल पेपर यहाँ पर समाप्त हुआ। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्यारे विद्यार्थियों, इस पेपर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की सूचना आप तक पहुंचती रहे। प्यारे विद्यार्थियों, फिर एक नए मॉडल पेपर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।